प्यारे साथियों नमस्कार, Guruji RP Sheoran के चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ सौ बीघा ज़मीन जिसमें मूंगफली बीजी हुई है। एक नंबर का पानी है। मूंगफली और चना हल्के पानी में नहीं हो पाता। टॉप से टॉप ज़मीन, टॉप से टॉप पानी, एक जगह प्रॉपर टुकड़ा। बीकानेर के ये आसपास की ज़मीन है। जब आप हमारे पास आते हैं लेने के लिए तो आपको ले भी चलते हैं। बस बात यह है कि प्रॉपर लोकेशन देने से मैं थोड़ा बच रहा हूँ। उसका कारण है कि कई वीडियोज़ मैं जो डालता हूँ उसमें प्रॉपर लोकेशन देख करके दाएं बाएं के जो व्यक्ति हैं वो जो है वो हमारे लिए नहीं रह पाती, इसका आप समझ गए होंगे कारण। दूसरा ये है, इस ज़मीन में किसी भी तरह की कोई भी कमी नहीं है। दो जो हैं डिग्गियां हैं, मैं आपको दिखा देता हूं। लबालब पानी से भरी हुई, प्यारा सा सुंदर सा टुकड़ा, उपजाऊ ज़मीन, और ये बीकानेर के आसपास है। अब आप कहेंगे कि रोड लगता है क्या? ऑन रोड ये नहीं है, लिंक रोड भी नहीं है। इससे तीन चार किलोमीटर की दूरी पर हाईवे है। और उसके बाद में जो रेट की अगर मैं बात करूं तो ये ज़मीन अपने को तीन साठ की बोल रहा है व्यक्ति जिसे देनी है, लेकिन तीन साठ है तो साढ़े तीन वैसे ही बन जाते हैं। और उसके बाद भी गुंजाइश रहती है कि हम जब साई लेकर के जाते हैं, बयाना वगैरह देते हैं तो और भी ये रेंज में आ जाए। बहुत अच्छी जगह पर है ये। बरड़ा रोड पड़ता है जिसको कांकरिया रोड कहते हैं, उस पर साढ़े तीन बीघे का उस कांकरिया रोड पर फ्रंट लगता है। खेत में मजदूर काम कर रहे हैं और इससे अच्छा टुकड़ा और जायज़ रेट में आपको शायद फिर मिल पाए इतनी बल्क में ज़मीन। आधी की बहुत से बात करेंगे, लेकिन बात करने पर है, अभी तक हमने उनसे नहीं पूछा कि आधी भी दे सकते हैं क्या, लेकिन मुश्किल है। सौ का सौ एक साथ देने का मन है। हाँ, दो व्यक्ति मिलकर के भले ही ले लें। और हमारे पास में ये देखो, ये वो रोड है कांकरिया जिसके साथ ये अटैच साढ़े तीन बीघे का, और ये दूर तक फैला हुआ सारा का सारा ये गेट खोल करके अंदर जाने का रास्ता है। हमारे पास में बहुत ज़मीनें हैं, ऑन रोड हैं, हाईवे के ऊपर हैं, स्टेट हाईवे पर हैं, लिंक वाले पर हैं, कांकरिया बरड़ा रोड पर हैं। अब बात यह है कि जब यहाँ आप आते हैं तब आपको सारी की सारी ज़मीनें दिखा दी जाती हैं, बशर्ते आप टाइम लेकर के आएँ। चैनल सब्सक्राइब ना किया है तो कृपया कर लें। हमारे चैनल में बनने के लिए आपका आभार व्यक्त करता हूं। धन्यवाद। कुछ बात कहनी फिर रह गई, पार्टियां इस ज़मीन की भी लग रही हैं और जितना शीघ्र हो सकता है अपना मन बना सकते हैं। वैसे तो बहुत ज़मीनें हैं, सभी के लिए ऐसा है, लेकिन ये जो बल्क वाले टुकड़े हैं ये बड़ी कम मात्रा में निकल के हमारे पास आते हैं और रेट भी जो है इसका बहुत जायज़ है। तो कहूँगा कि पहले आओ पहले पाओ वाला सिद्धांत रहता है। पता आप ज़रूर कर लें एक बार चलने से पहले कि ये बिक गया या नहीं। और जितनी भी हमारे से संभव कोशिश होती है मैं आपके लिए करता हूँ, आप ट्रस्ट कर सकते हैं। मैं स्वयं हरियाणा के दौलतपुर गांव का रहने वाला हूँ, किरोड़ी में सर्विस करता हूँ। यहाँ वाले लोग जो हैं मेरे साथी डायरेक्ट स्कूल में भी आ सकते हैं और आपका स्वागत है, आप आइए। बहुत सी ज़मीनें हैं, देहात की ज़मीनें हैं, हाईवे की ज़मीनें हैं। हम जितनी भी हमसे मदद होती है उतनी आपके करने के लिए तैयार रहते हैं। और आप अगर नहीं भी ले पाते हैं फिर भी आप उतने ही हमारे लिए अच्छे रहते हैं, क्योंकि अगर आपका विश्वास जीत लेते हैं तब भी आप हमारे काम ही आते हैं, चाहे वो ज़मीन दिलवाने में हो, चाहे आप कहीं ले लें फिर बेचने के लिए आप हमसे संपर्क करें। कहने का मतलब है हम आपसे लंबा जो है रिश्ता बना करके चलते हैं, आपका भरोसा जीतते हैं, उसे कहीं भी जो है हानि नहीं होने देते। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, प्रतिक्रिया दें, चैनल सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।